Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे अपने डॉक्यूमेंट में digital signature को verify करें। तो दोस्तों, आपने देखा होगा कि आपके Aadhaar card, PAN card या और कोई अदर डॉक्यूमेंट में जिसमें ई signature होते हैं, उसमें एक क्वेश्चन मार्क बना होता है दोस्तों। तो दोस्तों, उस क्वेश्चन मार्क का मतलब होता है कि वो डॉक्यूमेंट अभी verify नहीं है। तो उसका signature verify करने के लिए दोस्तों मैं एक बहुत ही सिंपल स्टेप बताने वाला हूं दोस्तों। तो जानने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए जानते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स के signature को कैसे verify करें। तो यहाँ पर एग्जांपल के लिए मैंने अपने Aadhar card को लिया है दोस्तों। तो Aadhar card में भी हमारे जो है signature verify नहीं होते हैं, तो इसको ओपन कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें दोस्तों Aadhar card का पासवर्ड डालना होता है, क्योंकि ई आधार जो है पासवर्ड प्रोटेक्टेड रहता है। तो इसका मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा आधार ओपन हो गया है। तो ये वो signature है दोस्तों जो वैलिडेट नहीं रहता है, क्योंकि इसमें क्वेश्चन मार्क बना हुआ है। तो इस डॉक्यूमेंट को यदि वैलिडेट करना है तो इस क्वेश्चन मार्क को हमें चेंज करना पड़ेगा, राइट क्लिक में करना पड़ेगा, वो भी ग्रीन कलर में। तो इसको सही करने के लिए दोस्तों इस डायलॉग बॉक्स को पहले सेलेक्ट कर लेना है, देन इसके पास राइट क्लिक करनी है इस पर और validate signature वाला जो ऑप्शन है क्लिक करना है, और इसके बाद जो signature प्रॉपर्टीज़ हैं इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर हमें शो साइनर सर्टिफिकेट वाला जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करना है। अब ऊपर जो ये ऑप्शन है दोस्तों ट्रस्ट का, यहाँ पे इसको क्लिक करना है। Then add to trusted certificate वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है, देन इसको ओके कर लेना है। अब हमें यहाँ पर use this certificate as a trusted root वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद जो सर्टिफाइड डॉक्यूमेंट वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है और बाकी जो सारे ऑप्शन हैं इसको एक एक करके सेलेक्ट कर लेने हैं और इसके बाद ओके वाले बटन पे टैप करना है, देन ओके कर लेना है। अब इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें इसमें validate signature करना है। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा signature वैलिड हो चुका है। तो signature वैलिड करने के लिए दोस्तों यहाँ पर मैंने अपने Aadhar card की PDF फाइल adobe reader से ओपन करी हुई है। तो यदि आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप में adobe reader इंस्टॉल नहीं है तो आप उसे इंस्टॉल कर लीजिए। उसको इंस्टॉल कैसे करना है दोस्तों, उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, तो आप उसे इंस्टॉल कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो जिसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में पेस्ट किया हुआ है, तो आप उसे डायरेक्ट वहाँ से जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। और यदि आप जानना चाहते हैं कि दोस्तों Aadhar card कैसे download करें, तो उसके लिए भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, उसका भी लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके वो वीडियो भी वहां से देख सकते हैं। आई होप दोस्तों वीडियो में बताए गए स्टेप्स आपको समझ आए होंगे, और यदि आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए, जैसे ऐसे ही छोटे छोटे यूजफुल वीडियो आपको आगे भी मिलते रहें। Thank you.